नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है। अगर आप हमारे नए दोस्त हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल बटन ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि हर रोज़ आपको हमारी वीडियो मिले और आप हमारे हर एक वीडियो का आनंद ले सके। तो चलिए आज की कहानी शुरू करते हैं। शादी में बस दस दिन ही बचे थे। घर में रंग पेंट का काम चल रहा था। सभी लोग घर के काम धाम साफ सफाई में लगे पड़े थे। थोड़ी थोड़ी शॉपिंग भी शुरू हो रही थी। रोहन की मम्मी रामावती हर रोज़ कुछ न कुछ शादी का सामान खरीद ही लाती, लेकिन ऐसा एक भी दिन नहीं हुआ कि अपनी बड़ी बहू को कभी शॉपिंग पर ले जाए। उसका भी बड़ा मन था अपने इकलौते देवर रोहन की शादी में अच्छे अच्छे जेवर गहने नए डिज़ाइन की साड़ी पहनने का। एक दिन डरते डरते अपनी सासू माँ रामावती जी को कहती हैं धीमी स्वर में, मम्मी जी आज हमें भी बाज़ार ले चलिए ना, वो बाज़ार में नए डिज़ाइन की साड़ी आई है ना, बस वही लेना था हमें। वो मेरा ना बड़ा मन कर रहा था देवर जी की शादी में नए डिज़ाइन की साड़ी पहनूं और अपने पसंद की। तभी बड़ी बहू नज़रें झुकाते हुए कहती है, मम्मी जी आपको कहीं बुरा तो नहीं लगा ना? मम्मी जी अगर आपको बुरा लगा ना तो कह दीजिए, हमें कोई बात नहीं, बस आप ही अपने पसंद का ला दीजिएगा, हम नहीं जाएंगे बाज़ार, कोई बात नहीं मम्मी जी बस। तभी रामावती जी तीखे स्वर में कहती हैं, अरे मूर्ख, तुम बाजार चली जाओगी तो घर का सारा काम कौन संभालेगा? हम तो शादी का सामान ला ही रहे हैं, अब तुझे भी जाना ज़रूरी है क्या? तू चली जाएगी तो घर का काम धाम कौन संभालेगा? इतना सारा काम पड़ा हुआ है घर में। अब शादी के गिनती के चार दिन ही बचे हैं ना। ऐसा करो, घर का काम धाम संभालो तुम, हम तुम्हारे लिए नई साड़ी ले आएंगे बस। यह सब सुनकर बड़ी बहू थोड़ा उदास हो जाती है। फिर सोचती है, अरे उदास क्यों होना, हमें तो बस नए डिज़ाइन की साड़ी पहनने से मतलब है ना, वो तो मम्मी जी ला ही रही हैं, इसलिए हम घर का काम धाम ही संभाल लेते हैं। मम्मी जी की शॉपिंग पर चली जाती हैं। बड़ी बहू के देवर रोहन अपने दोस्तों से बातें चीतें करने में लग जाते हैं। घर की सजावट फूलों से बनी माला से की जा रही थी। तरह तरह की मिठाइयाँ घर पर ही हलवाई बना रहे थे। नई दुल्हन का कमरा भी फूलों से सज गया था। आज घर में बड़ी रौनक थी। बारात नि, निकलने की तैयारी होने लगी थी। सभी नए नए कपड़े पहन रहे थे। तभी बड़ी बहू अपनी सासू माँ रामावती के कमरे में जाती हैं। वहीं पलंग पर पड़ा एक साड़ी अपने पसंद का उठा लाती हैं और बड़ी बहू जैसे ही अपने कमरे में जाकर उसे साड़ी को पहनने की कोशिश करती हैं, पीछे से तीखी स्वर में आवाज़ आती है, बहू रुक जाओ, इस साड़ी को हाथ भी मत लगाना, तुम पहनना भी मत, पहनने की कोशिश भी मत करना तुम इस साड़ी को, इस साड़ी के लायक नहीं हो तुम, तुम इसकी देखभाल भी नहीं कर पाओगी। ये पच्चीस हज़ार की साड़ी है, हमने अपनी बेटी के लिए ली है, वह अभी अभी आ रही है अपने भाई के शादी में, पहनेगी वो इस साड़ी को। तुम अपने शादी का जोड़ा निकाल कर पहन लो, वो भी तो तुम्हारे ही पसंद का है ना, इसलिए तुम्हें अच्छा भी लगेगा। और हमने तुम्हारे लिए कोई साड़ी नहीं ली है, अब मेरे पास इतने पैसे भी नहीं हैं कि तुम्हारे लिए साड़ी लूँ। यह सब सुनकर बड़ी बहू का दिल चकनाचूर हो गया। बेचारी अंदर से टूट गई, उसका सपना बिखर गया अपने देवर की शादी में अपने पसंद की साड़ी पहनने की। उसके पास दूसरा कोई भी चारा नहीं था तो अपने शादी का जोड़ा ही निकाल कर पहन ली। गेस्ट सभी आते ही जा रहे थे। घर लोगों से खचाखच भर गया था। आज बारात निकलने की बारी थी। रमावती जी की बेटी बहुत दूर से आ रही थी, इसलिए उसे आने में थोड़ा देर हो गया। अभी अभी घर पहुंची माँ की लाडली। उसने अपनी माँ से कहकर पच्चीस हज़ार की साड़ी निकलवा ली और अपने भाई की शादी में पहनकर खूब डांस की। भला महंगे कपड़े किसे पसंद नहीं आते, उसे भी बहुत पसंद आ रहा था पच्चीस हज़ार की साड़ी। मन ही मन सोच रही थी, वाह माँ, तूने तो इतनी अच्छी साड़ी पसंद की है मेरे लिए। सभी गेस्ट पच्चीस हज़ार की साड़ी जो रमावती की बेटी पहनकर डांस कर रही थी उसकी खूब तारीफ कर रहे थे। और दूसरी तरफ बड़ी बहू की साड़ी जो पुरानी हो चुकी थी, पुराने डिज़ाइन का था, कह रहे थे लोग कितनी गंदी साड़ी पहनी है इसने, गवार है बिल्कुल, देहाती बहू है, गवार है एकदम। लेकिन लोगों को यह बिल्कुल भी पता नहीं था दोस्तों, यह शादी का जोड़ा है जो उसने अपनी शादी में ली थी और वो डिज़ाइन भी पुराना हो गया था, उसका कलर भी ख़राब हो गया था। पर बड़ी बहू बेचारी किसी से कुछ ना बोल पा रही थी। आखिर कितने दिनों तक मुंह बंद करती सभी का, कितनों का मुंह बंद करती। रमावती की बड़ी ननद जाकर कहती है, भाभी जी आप बुरा ना मानो तो एक बात आपसे पूछूं, आपने बड़ी बहू को साड़ी क्यों नहीं दी? बेचारी ने पुरानी साड़ी पहन रखी है, लोग कितने दूस रहे हैं उसे, खराब बोल रहे हैं, और आपने अपनी बेटी को पच्चीस हज़ार की साड़ी दी है। ये कहाँ का इंसाफ है भाभी? अगर आप चाहती तो दोनों को इतने ही पैसे में नई साड़ी दे सकती थी। बेचारी बड़ी बहू भी नई साड़ी पहनती तो आज उसका दिल इतना ना दुखा होता, सभी लोग उसे इतनी बातें ना कह रहे होते, सभी लोग उसे देखकर मुंह ना बना रहे होते। आपने अपनी बड़ी बहू का दिल दुखाया है, हमें बहुत बुरा लगा भाभी जी, जो भी कहो। और आपको क्या लग रहा है, यहाँ किसी को कुछ नहीं पता?
सभी लोग आपस में बातें कर रहे हैं, आपकी बुराई कर रहे हैं पीठ पीछे। हमें सब पता है, अगर हम आपके जगह होते ना तो अपनी बहू के, बहू से पसंद और नापसंद का ख्याल रखते, पूरा ख्याल रखते और बेटी, बहू बेटी दोनों को बाजार ले जाकर अपने पसंद की नई साड़ी दिलाते। यह सुनकर रामावती को थोड़ा शर्म आ गया और कहती है, दीदी आपका तो सही, कह तो सही रही हैं, मेरी गलती है कि अपनी बड़ी बहू को नई साड़ी नहीं दिला पाई, लेकिन अपनी गलती का सुधार मैं खुद करूँगी। तभी आवाज़ लगाती है, बड़ी बहू मेरे कमरे में आ जा बहू, और फटाफट से ये नई साड़ी जो मैंने अपने पसंद से ली थी अपने लिए, ये तुम पहन लो। वो क्या है ना कि बहू अगर पुराने कपड़े पहने और सास अगर नए कपड़े पहने तो लोग क्या कहेंगे। मेरा क्या है, हम तो कोई भी साड़ी निकाल कर पहन लेंगे। अपनी सासू माँ के मुंह से यह सब सुनकर बड़ी बहू बड़ा खुश हो जाती है, प्रसन्न हो जाती है और खुशी के आंसू बहने लगते हैं। तभी नई साड़ी पहन लेती है अपनी सासू माँ का। तो दोस्तों, अगर सही समय पर रामावती जी की बड़ी ननद आकर रामावती जी को सही और गलत का पहचान नहीं कराती तो आज रिश्ता सास और बहू का बिगड़ जाता। तो मेरे ये इस कहानी सुनाने का उद्देश्य किसी का दिल दुखाना नहीं है दोस्तों, बल्कि अगर रिश्ते में खटास आ रही है, कहीं दुख हो रहा है तो उसे मिलाना है। तो आपको यह शिक्षाप्रद कहानी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो फिर मिलते हैं एक नई कहानी के साथ, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और खुश रहिए। हर हर महादेव। धन्यवाद।